धोखादायक इमारतों पर मनपा ने की कार्रवाई, पानी और बिजली कनेक्शन इमारतों की काट दी गई।
prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्ब्रा कौसा में एक बार फिर धोखादायक इमारतों की मनपा कर्मचारियों ने अब पानी और बिजली कनेक्शन काट दी है। जिस तरह से इमारत गिरने की खबरें सामने आ रही हैं, उसी को देखते हुए मनपा प्रशासन अब सख्त हो गई है। मुम्ब्रा कौसा दत्तूबाड़ी इन इलाकों में 60 इमारतें धोखादायक जो सबसे ज़्यादा हैं, जिनमें से 28 इमारतें ऐसे हैं जिनका रिपेयरिंग का काम किया जा रहा है और बाकी जो इमारतें हैं उन पर किसी भी तरह का काम नहीं किया जा रहा था, जिस पर मनपा कर्मचारी धनंजय गोसावी और जितेंद्र साबले ने जो अलमास कॉलोनी में शब्बीर बिल्डिंग है, दत्तूवाड़ी में सागर इमारत, दरगाह गली में दाऊद इमारत, ऐसे कई करीब 20 इमारतों पर कार्रवाई की है। पानी और बिजली कनेक्शन काट दिया गया है। वही जो बाकी इमारतें हैं उन पर भी कार्रवाई करनी अभी बाकी है और जल्द ही इन इमारतों पर भी कार्रवाई होगी। मनपा अधिकारी ने बताया है कि मुम्ब्रा कौसा में कई और भी ऐसी धोखादायक इमारतें हैं। उच्च अधिकारियों के निर्देश मिलने के बाद उन इमारतों पर भी कार्रवाई की जाएगी। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.